हेलो एवरीवन, तो welcome to my vlog. और आज हम बात करने वाले हैं Kaaju और Katli के बारे में। अच्छा, नाम बड़ा प्यारा है ना, बहुत सोच के रखा था, काफ़ी सारे रीजंस थे। जब इन्हें पहली बार लेके आई थी तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था। हालाँकि डॉग लेने का नहीं सोचा था, सोचा था कि कैट लेने जाऊँगी, बट Kaaju ने दिल ही जीत लिया। बस आकर के बैठ गया और मैं ले आई। मुझे हमेशा से कपल चाहिए था, इसलिए मैं जोड़ा लेके आई थी। Because, uh, being a working person क्या होता है कि हम पूरी तरह से पूरा ध्यान नहीं रख पाते या चौबीस घंटे नहीं दे पाते बच्चे को, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो अकेला फील करे, क्योंकि एक टाइम के बाद अगर मैं भी अकेली रहने लग जाऊँ और घर ही घर में रहूँ, बाहर ना निकलूँ, तो मुझे पता है कि कितना अकेलापन फील होता है। तो we need a partner. तो यहाँ पर मैं इनके लिए, वो कहते हैं ना, उसी टाइम डिसाइड कर लिया था कि मुझे कपल चाहिए। Kaaju को मैं पसंद करके लाई थी और Katli अगले दिन हमारे घर पे आई थी। अच्छा, अब बात करते हैं ट्रेनिंग की। मैंने beagles लेने के बाद, क्योंकि it was a surprising decision, मैंने सोचा नहीं था, इसीलिए I was a little bit nervous कि मैं इनका ध्यान रख पाऊँगी कि नहीं। और कहीं ना कहीं मुझे ये इसलिए भी पसंद थे क्योंकि ये, आम, ऐसा कह सकते हैं कि बहुत ही नॉटी टाइप के हैं। Because मैं बहुत ही आइडियल लाइफस्टाइल की हूँ, मतलब मैं बहुत शांत रहना पसंद करती हूँ, इतनी ज़्यादा एक्टिविटीज़ नहीं करती। तो इसी वजह से मुझे कोई ऐसा चाहिए था जो मुझे हमेशा एक्टिव रखे, तो उसमें ये लोग बहुत माहिर हैं। ट्रस्ट मी, अगर आप कभी कोई एक्टिव डॉग लेने की सोच रहे हैं तो beagle should be your first choice. अच्छा, जब हम इसे लेके आए तो उसके बाद मैंने सबसे पहले ट्रेनिंग वीडियोस देखना स्टार्ट कर दिया। I was also nervous कि beagles को कैसे हैंडल किया जाता है, किस तरह के डॉग्स हैं ये। और जब मैंने शुरू शुरू में देखा तो मुझे हर एक वीडियो में बताया गया कि they are quite naughty और इन्हें ट्रेन करना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। और मैं अपना पूरा एक्सपीरियंस बताऊँ तो it's been one and half year और yes, for one year completely they were very naughty, मतलब इंस्ट्रक्शंस को नहीं मानते थे। लेकिन मुझे ऐसा फील होता है कि एक साल तक तो आपका खुद का बच्चा भी नहीं मानता, बल्कि मैं तो ये बोलूँगी कि पाँच, छः, सात, दस साल भी निकल जाते हैं उसे ये समझाने में कि क्या करना और क्या नहीं करना। तो उस हिसाब से ये लोग काफ़ी समझदार थे क्योंकि एक साल के अंदर काफ़ी सारी कमांड समझने लग गए थे। अच्छा, काफ़ी ट्रेनिंग वीडियोस में कहा जाता है कि सिंगल वर्ड कमांड इन्हें सिखाइए, लाइक सिट, स्टैंड। बट मुझे ऐसा फील हुआ कि जब नाम ही हिंदी रखा है तो why to give instructions like sit, stand and stay. So इसी वजह से मैं इन्हें हमेशा जैसे नीचे बैठो, चलो हमारे साथ, छत पे चलते हैं, ठीक है। अगर कभी कोई कॉल भी आ जाता है, लाइक, अ, अगर मैंने कोई चीज़ ऑर्डर की है, अगर खाना भी ऑर्डर किया है, कुछ भी ऑर्डर किया है, तो they always no कि ये घंटी किस चीज़ की है। जैसे ही मैं फ़ोन उठा के पूछती हूँ कहाँ पे हो भैया, they know कि उन्हें छत पे भागना है पहले, क्योंकि मैं वहाँ जाके देखूँगी कि वो आए हैं कि नहीं आए हैं। Then they will go to the, uh, door कि अभी मैं दरवाज़ा खोल के ऑर्डर लूँगी। तो they are so smart, बहुत स्मार्ट है ये। एंड येस, ये इंस्ट्रक्शंस मानते हैं, but that totally depends on कि कौन इंस्ट्रक्शन दे रहा है।
अगर आप लाइक आप beagle से ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि हर कोई इन्हें बोलेगा नीचे बैठो और ये नीचे बैठ जाएंगे। It depends कि कौन इन्हें इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ये उनकी कितनी मानना चाहते हैं। एंड that is good ना, because मुझे स्लेव्स नहीं चाहिए थे, मुझे नौकर थोड़ी चाहिए घर में या गुलाम थोड़ी चाहिए, मुझे वो चाहिए जो सच में दिल से मेरी बातों को माने। एंड अगर मैं ह्यूमंस के एक्सपीरियंस में बात करूँ तो काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम इंसान जो हैं दूसरों के साथ जो व्यवहार करते हैं that is not like hundred percent true नहीं होता है ना। मैं अपने बॉस के साथ हमेशा बटरिंग वाला व्यवहार रखूँगी कि ठीक है येस नो करना है मुझे because I am getting payment, ठीक है। मैं अपनी फैमिली के साथ अलग रखूँगी कि उन्हें बुरा ना लग जाए किसी बात का। बट beagles बहुत ही ट्रस्टवर्दी है, ये जैसा फील करते हैं वैसा एक्सप्रेस करते हैं। एंड uh, मेरे डेढ़ साल के एक्सपीरियंस में ऐसा है कि अनजान लोगों को देख करके भी कभी भी हाइपर रिएक्ट नहीं करते, कभी भी। आज तक का मेरा रिकॉर्ड है, कभी भी beagles ने किसी भी अनजान व्यक्ति को देख के भी कभी ऐसे भौंकना स्टार्ट नहीं किया या बहुत गुस्सा करना स्टार्ट नहीं किया। आ, मतलब ये हमेशा बहुत ही वेलकमिंग मोड में रहते हैं। और इसके अलावा अगर बात करें इनके खाने की, तो मुझे खाने के लिए भी कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। स्टार्टर फूड मैंने स्टार्टिंग में इन्हें देना स्टार्ट किया। स्टार्टर फूड के बाद धीरे धीरे मैं इन्हें अडल्ट फूड पे भी लेकर के आ गई, लेकिन एक साल बाद। तब तक मैं उन्हें स्टार्टर में ही दे रही थी। छः महीने तक स्टार्टर फूड दिया, छः सात महीने तक। उसके बाद फिर मैं इन्हें puppy फूड देने लग गई थी और साल भर बाद मैंने इन्हें अडल्ट फूड देना स्टार्ट कर दिया। तो खाने की भी कोई दिक्कत नहीं रही। और they are very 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 understanding as well. मेरा वर्क स्केड्यूल कभी कभी दस घंटे तक भी चला जाता है, होता है कभी कभी काम बहुत ज़्यादा हो जाता है या वर्कलोड बहुत ज़्यादा हो जाता है। एंड दूसरा, लाइक दिल्ली में आने के बाद से I am not quite a healthy person as well. Like सांस की दिक्कत हो जाती है कभी कभी, कभी तबीयत ख़राब हो जाती है। There was a time period जब मैं महीने भर तक बीमार भी रही थी, but I feel like they are so understanding. वो आपको उस समय में पता नहीं कैसे, I do not know how they get to know about it, वो आपको नहीं परेशान करेंगे, वो आपके साथ बहुत कोजी हो जाएंगे। They understand that right now you are not in your hundred percent time frame, अभी आप समझ नहीं सकते उनकी बातों को या uh, अभी वो आपको टाइम नहीं दे सकते, तो they are in their own, वो अपना खुद का ही कुछ करते रहेंगे, खेलते रहेंगे। एंड because मैंने कपल लिया, इसी वजह से कभी भी ये दोनों अकेला फील नहीं करते। हाँ, मैं मानती हूँ अगर इन केस मैं कोई एक डॉग लेके आती तो डेफिनेटली ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि मैं उन्हें चौबीस घंटे टाइम दूँ। Still I try my level best. मैं कोशिश करती हूँ मैं सुबह बहुत जल्दी उठूँ, पाँच बजे उठ गई, सो that मेरे पास हमेशा काम शुरू होने से पहले टाइम पीरियड हो इन लोगों के साथ स्पेंड करने के लिए। अब तो मुझे हैबिट सी हो गई है, छत पे जाना ही जाना है, लाइक बाहर बालकनी में चली गई ताकि वो न्यूज़पेपर लेके आ सके Kaaju. आप लोगों ने मेरे शॉर्ट्स वगैरह में देखा होगा, अभी लेटेस्ट इसने शुरू किया है। I am not a good trainer, मतलब मैं ट्रेनिंग में बिलीव भी नहीं करती। छोटी मोटी कमांड्स ये लोग खुद ही समझने लग गए, लाइक अ फैमिली मेम्बर, जैसे हर कोई सुनने लग जाता है, they know कि हर कोई ऐसा कर रहा है तो हमें भी ऐसा करना है। लेकिन उसके अलावा जो भी छोटी छोटी आदतें ये खुद सीखने लगे हैं, लाइक मैंने इन्हें कभी सिखाया नहीं, they are like वो खुद ही न्यूज़पेपर लेने चला जाता है। And it's always Kaaju. Katli थोड़ी सी सिंसियर टाइप की है, सीरियस टाइप की है।
She is not into this mode कि वो भागी भागी जाके कुछ करने की कोशिश करेगी, आपको इम्प्रेस करने की कोशिश करेगी। She is more of like कि वो लेटना पसंद करती है हर जगह पे। अगर कभी भी आपके पास आ जाएगी, बैठ जाएगी तो बस वो चाहेगी कि आप उसके साथ बैठे रहो। She is not into that active mode. हाँ, लेकिन उसका एक्टिव मोड सिर्फ Kaaju के साथ आता है। अगर if they both are together they are going to be too much fun. आप सिर्फ इन्हें देख के पूरा दिन निकाल सकते हो। It's been डेढ़ साल, स्टिल ट्रस्ट मी, मैं अभी तक भी इनसे कभी बोर नहीं हुई। मैं कभी ये नहीं चाहती कि ये लोग चले जाएँ, मतलब ऐसा नहीं कि तुम दूसरे कमरे में चले जाओ या तुम यहाँ से चले जाओ, मुझे काम करने दो, नहीं। Even if it's my work time और वो गलती से मेरे कमरे में आ गए हैं and I know they are gonna disturb me during my classes या कुछ भी ऐसा, तो भी स्टिल I feel like अभी दो मिनट है स्टार्ट होने में, कोई दिक्कत नहीं है, इन्हें दो मिनट रख लेती हूँ, उसके बाद भेज दूँगी। मतलब कभी इनसे बोर नहीं फील होते आप। दूसरा, कई बार जैसे कि pet parents जानना चाहते हैं या कोई नया pet parent बनने की सोच रहा होता है, वो ये जानना चाहते हैं कि क्या ये कोई नुकसान करते हैं या कोई चीज़ें तोड़ देते हैं या ऐसा तो कुछ नहीं। तो अगर मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे देखूँ तो छोटे-छोटे बच्चे कब बचपन में गलतियाँ नहीं करते, है ना। मेरा छोटा भाई था, उसने तो बड़ी-बड़ी मशीनें भी खोल के रख दी थी and my father was always like कि आज को सरप्राइज़ मिलेगा घर पे पहुँचते ही, तो it's normal, ठीक है। तो छोटी-मोटी चीज़ें ये भी कभी ना कभी ऐसा हो सकता है कि उन्हें नुकसान पहुंचा दे, but that is totally unintentional. इनकी खुद की इच्छा नहीं होती ऐसा कुछ करने की। जब भी ऐसा हुआ है कि कोई चीज़ इनसे गलती से टूट गई या इन्होंने कोई चीज़ को नुकसान पहुंचा दिया या कुछ भी ऐसा, तो हमेशा मैंने नोटिस किया है जिसने उस चीज़ को नुकसान पहुंचाया है वो हमेशा आपको कोने में बैठा हुआ मिलेगा। <laughs> वो जैसे एक एडिक्टिव लाइक अल्कोहलिक की आदत नहीं होती, कोई शराबी होता है, शराब पी ली, उसके बाद सारी हरकतें कर दी और उसके बाद फिर वो गिल्टी फील करके बैठा हुआ है कि मैंने कुछ तो किया है। <laughs> I do not know कैसे इसे पता नहीं होता करते समय। लाइक इसने कुछ लेट से मैं एक छोटा सा एक्सपीरियंस बताऊंगी। सोफे के साइड में ऐसे इन्होंने खेलते खेलते Kaaju ने और साइड का हिस्सा फाड़ दिया, ठीक है। उसके बाद ही सो लाइक गिल्टी, ये जाता है कोने में, कोने में जाके बैठ जाता है, इसको पता है इसे डांट पड़ेगी, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आता कि करते हुए तुम्हें क्यों नहीं पता चला कि तुमने गलती की है। <laughs> But still it is very cute, ठीक है। तो मैं ये फील करती हूँ कि बच्चों को डांटने का कोई फ़ायदा नहीं है। थोड़ा बहुत अगर आपने इन्हें बोल दिया तो वो समझ चुके होते हैं कि हाँ उनसे गलती हो गई है, because after that they will never do that, like कुछ टाइम पीरियड के लिए, ठीक है। उसके बाद फिर आप फिर एक्सपेक्ट करो कि कुछ ना कुछ गलती फिर करेंगे, नई मेमोरीज बनानी होती है ना। और रही बात इनके साथ टाइम स्पेंड करने की, आप जब भी रहें हमेशा एक्टिव रहने की कोशिश करें, because these are very active dogs. अगर आप इन्हें घर पे बैठा के रखने की सोच रहे हैं या आप ये सोच रहे हैं कि आप इन्हें हमेशा आ, अंदर ही अंदर एक्सपेक्ट करें कि सोते रहें, या कौन सा ऐसा टाइम पीरियड आएगा इनकी लाइफ में जब ये थोड़े लेजी हो जाएंगे, you don't have to. लेकिन मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि इन्हें एक्टिव रखना बहुत ज़रूरी है। हमेशा इनके साथ घूमते रहें, इन्हें थोड़ा स्पेस दे घूमने के लिए।
मैं फ्लैट में रहती हूँ, मेरे पास कम स्पेस अवेलेबल है, लेकिन स्टिल मैंने घर में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें इधर उधर कर रखी हैं ताकि इनको घूमने में कभी कोई कमी महसूस ना हो। इन्हें ऐसा ना लगे कि इनके पास स्पेस अवेलेबल नहीं है। मैंने मेरा पूरा बीच का जो हॉल था उसको खाली कर दिया। पहले वहाँ पर डाइनिंग टेबल अवेलेबल थी, लेकिन अब मैंने उसको हटा दिया क्योंकि मुझे पता था इन्हें स्पेस चाहिए। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जब डाइनिंग टेबल होती थी it was difficult for them जब ये छोटे थे तो बहुत दिक्कत होती थी इन्हें, ये टेबल के नीचे घूमते रहते थे यहाँ से वहाँ। इवन मुझे भी सफाई करने में काफ़ी दिक्कत आती थी। अब बात आती है सबसे बड़े क्वेश्चन की, जो मैंने सब जगह ट्राई किया सर्च करना but people were like not ready to talk about it too much लोग बात नहीं करते या pet parents इतना एक्सपैंड नहीं करते या एक्सप्रेस नहीं करते I do not know why मेरे साथ ऐसा रहा that is कि इनके बाल, कि इनकी जो शेडिंग होती है या इनके जो बाल होते हैं, इन्हें कैसे मैनेज किया जाए। I literally bought for the first time vacuum cleaner as well वो भी मैंने लास्ट ईयर ही छः महीने पहले बाई किया था। लेकिन मुझे नहीं लगता कि vacuum cleaner was a good option मैंने बड़ा वाला ले लिया था। एंड uh, इनके जो बाल है उसके अकॉर्डिंग मैं ये नहीं सोचती कि मैं हर दो सेकंड में वैक्यूम क्लीनर निकालती जाऊंगी और मैं उस बड़े से वैक्यूम क्लीनर से हर बार क्लीनिंग करूँगी घर की। एंड येस डेफिनेटली आप नॉर्मली एक विदाउट पेट हो और एक विद पेट हो तो घर की क्लीनिंग में थोड़ा सा टाइम लगने वाला है। अब जैसा कि लोग पॉटी ट्रेनिंग सुसु ट्रेनिंग स्टार्टिंग से कर देते हैं there was a long period of time जब मुझे मेरे बच्चों के लिए ऐसा रखना पड़ता था कि ठीक है, इन्होंने सुसु पॉटी कहीं पे कर दिया तो मुझे क्लीन करना पड़ जाएगा। But because they are like living with me in the flat only maybe it could happen कि मैं उनकी टाइमिंग के अकॉर्डिंग श्योर नहीं हो पा रही हूँ तो it was happening but क्योंकि मैंने बीच का स्पेस उन लोगों के लिए बना रखा है तो I know कि वो यहीं पर जो भी है करने वाले हैं तो I am okay with that cleaning as well ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, मेरा खुद का बच्चा होता तो भी मैं क्लीन कर ही देती। बट अगर मैं इन्हें सुबह लेके चली जाती हूँ बाहर तो डेफिनेटली ये वहीं पर करते हैं। तो ये समझदार काफ़ी ज़्यादा है। अगर कभी कोई नहीं है तो अब वो क्या ही कर सकते हैं, उस टाइम तो करना ही पड़ेगा। और रही बात बालों के रिगार्डिंग, हम उसकी बात कर रहे थे। मैंने ऐसा रख रखा है, मैंने दो झाड़ू रख रखी हैं। एक सिर्फ और सिर्फ इनके हेयर्स के रिगार्डिंग, ताकि अगर मान लो कभी सोफे पे या रिक्लाइनर पे या कहीं पर भी इनके बाल आ जाते तो मैं उसी झाड़ू से लगाती हूँ, मतलब साफ़ कर देती हूँ। और ये मुझे डेली करना पड़ता है, मे बी शायद ट्वाइस थ्राइस अ डे भी करना पड़ता है। लेकिन क्योंकि मैंने डॉग्स को एक कन्फाइंड एरिया में रख रखा है, लाइक बीच का हॉल प्लस वो रूम जहाँ पर आप मेरे शॉर्ट वीडियोज़ देखते हो, तो इसी वजह से इनके बाल मुझे ज़्यादा से ज़्यादा वहीं मिलते हैं। बेड पर या रूम्स में लाना मैं बहुत कम प्रेफर करती हूँ, because मेरे लिए अभी क्लीनिंग एकदम से चौबीस घंटे अलाउड नहीं है, मतलब मेरे पास टाइम पीरियड नहीं रहता इतना ज़्यादा। तो इसी वजह से मैं इन्हें ज़्यादातर हॉल में और बाहर वाले रूम में रखती हूँ। इनके बेड के रिगार्डिंग, येस, जो बेड इन्होंने अभी लेटेस्ट फाड़ा है, आप लोगों ने शॉर्ट्स में देखा होगा, that was my best choice because डेढ़ साल के बाद उसका ये हाल हुआ है। अदरवाइज़ डेढ़ साल तक वो बेड चला and it was quite good. अगर आप में से कोई भी लेना चाहे आप मुझे बता सकते हो, मैं लिंक अटैच कर दूँगी, ठीक है।
और इसके रिगार्डिंग बेडिंग हो गई। सर्दियों में दे वर क्वाइट गुड क्योंकि हेयर्स होते हैं वैसे भी बॉडी के ऊपर तो काफ़ी प्रोटेक्टिव था। हाँ हालांकि अभी गर्मियाँ आ गई हैं, उसके बाद से मैं थोड़ा सा इनकी शेडिंग की चीज़ें ज़्यादा देख रही हूँ लाइक बाल बहुत झड़ रहे हैं इनके। लेकिन I feel like ये मेरी गलती है because last time I bought a shampoo and I feel like शायद वो शैम्पू इन्हें सूट नहीं किया। मैंने Kaaju के साथ दो बार यूज़ किया और कतलू के साथ एक बार यूज़ किया था एंड I feel like शायद उसकी गलती की वजह से अभी इनके बाल ज़्यादा झड़ने लग गए हैं। कतलू के बाल जल्दी रुक गए हैं झड़ने क्योंकि उसको मैंने सिर्फ एक ही बार शैम्पू लगाया था वो वाला। मैंने चेंज कर दिया शैम्पू because मुझे लास्ट वाली कंपनी मिली नहीं एकदम से, तो I thought ठीक है डॉग शैम्पू ही तो क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन शायद ये भी मैटर करता है। तो इसलिए कभी भी आप इनके शैम्पू या इनके प्रोडक्ट्स वगैरह लेने जाएँ तो हमेशा शॉप प्रेफर करें, ऑनलाइन एक तो ऑर्डर नहीं करें, मतलब एकदम से आप ऑनलाइन ऑर्डर नहीं करें अनटिल अनलेस you know कि किस कंपनी का ऑर्डर करना है। मैंने रैंडमली ऐसे ही I guess Blinkit से मंगाया था, ऐसे ही ऑर्डर करके मुझे लगा ठीक है अच्छा ही होगा, टी ट्री वाला था कोई सा, तो वो इन्हें सूट नहीं करा और अभी मैं उसे यूज़ नहीं कर रही। जब से मैंने यूज़ नहीं किया तब से इनके बाल झड़ने थोड़े कम हो गए हैं। कतलू के तो अब बिल्कुल नहीं झड़ते, लेकिन Kaaju के अभी भी काफ़ी झड़ रहे हैं। तो इन्हें मेरी वजह से ही मुझे लगता है ऐसा लग रहा है काफ़ी प्रॉब्लम हो गई है। और इसके अलावा इनके बालों को हैंडल करना थोड़ा सा देखना पड़ता है। बाकी they are very cute, they understand you, वो समझेंगे आपको। और मैं जब भी बाहर वाले रूम में टीवी देखने जाती हूँ या मैं काम के बाद वहाँ पहुँचती हूँ, they definitely no कि मैं रिक्लाइनर पे बैठूंगी and they both are like वो पीछे से सोफे पे चढ़ेंगे, पीछे से निकल के आ जाएंगे और आकर के बैठ जाएंगे। लाइक like मैंने दो दो तीन तीन घंटे पाँच पाँच घंटे लगातार ऐसे काटे हुए हैं when they are just sitting with me on the recliner doing nothing, सिर्फ बैठे रहेंगे वहाँ पर, क्योंकि उन्हें पता है कि ये टाइम उन्हें बाद में नहीं मिलेगा, पता नहीं मैं ऐसे बैठने आऊँ नहीं आऊँ या मैं सोने चली जाऊँगी। तो they enjoy it a lot. मतलब आप जैसे भी इनके साथ रहना चाहते हो they will adjust to your routine, और ये चीज़ मुझे इनकी सबसे प्यारी लगती है। इसके अलावा मैंने पहले डॉग्स ओन किए हैं कि नहीं, येस मैंने किए हैं and it was my experience कि मुझे थोड़ा बहुत उनके हिसाब से रहना पड़ जाता था। But regarding beagles I feel like yes my experience is quite good, they all will adjust with you. And uh, ऐसा है ये नॉटी हैं लेकिन उतने हद तक जितने हद तक आप इन्हें रख पाते हो, लाइक आपके रूटीन के अकॉर्डिंग ही अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं, they will be adjusting as well. Now बहुत बड़ा क्वेश्चन, कभी कभी लोग कहते हैं कि beagles को आप घर पे अकेला नहीं छोड़ के जा सकते because they quite miss you, but what my experience was कि मैं जब भी घर से बाहर गई हूँ they were always okay with this. ठीक है, ये बाहर जाने के लिए एक्साइटेड ज़रूर होते हैं, लेकिन जैसे ही मैं बाहर निकलती थी पहली बार मुझे प्रॉब्लम हुई कि हाँ ठीक है ये थोड़ा बहुत भौंक रहे थे because they were feeling like कि मैं कहाँ जा रही हूँ, because I work from home. अभी क्या हुआ, मैं एकदम से बाहर जाऊँगी तो उन्हें फील होगा, लेकिन उसके बाद सेकेंड टाइम से उन्हें पता था that this is my routine, I am going to go out, तो they were okay with that. वो लगातार उसके साथ एडजस्ट कर गए। इवन मेरा मैक्सिमम टाइम पीरियड बाहर रहने का आठ घंटे भी रहा है but there was no complain. कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि पीछे से इन्होंने परेशान किया हो या चिल्लाने लग गए हो। मैं इनका खाना रख के जाती थी, पानी मैंने रख रखा था। हाँ, regarding the water, they have to be hydrated all the time. तो आप लोगों को इनके खाने का और पानी का टाइमिंग सेट कर लेना चाहिए, that will be a good thing. मतलब अगर देखा जाए तो सेट करना ज़्यादा अच्छा रहता है, because फिर उन्हें पता चल जाएगा कि इस टाइम पर उन्हें खाना खाना है। रही बात पानी की, तो एक खुला बर्तन ऑल टाइम रखने का मतलब है उसमें कुछ गिर जाए, कुछ ऐसा हो जाए। तो आप लोगों ने वीडियोस में देखा होगा मैंने इनके पानी के लिए अलग से वो सेटअप मंगाया था। I am not saying starting से अफोर्ड करिए, आपको जब भी ऐसा लगे कि अब आप अफोर्ड कर सकते हैं तो it was also quite like okay था मेरी पॉकेट के लिए। और ये काफ़ी अच्छा रहता है because पानी अंदर है बॉटल के, और उसके बाद इनके अकॉर्डिंगली नीड के लाइक इनकी नीड के अकॉर्डिंग बाहर आ जाता है। दूसरा उसकी कैपेसिटी है दो लीटर की, तो इस वजह से इतने टाइम पीरियड तक मुझे टेंशन लेनी नहीं पड़ती कि इनके पास पानी नहीं है, because ये पानी अच्छे से पीते हैं। They will never actually like disappoint you regarding that. Okay, so this was my experience. आपको अगर कोई क्वेश्चन।